हलो नमस्कार मैं डाक्टर रजिनिस कुमार आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूँ आज की वीडियो लेक्चर में हम बातचित करेंगे डाक्टर बच्चन सिंक्रित हिंदी साहितिका इतिहास के अंतरगत रितिकाल के संदर में उनके महत्पुन कत्थनों पर इससे पहले हमने आदिकाल और भक्तिकाल के संदर में डाक्टर बच्चन सिंग के महत्पुन कत्थनों पर विचार किया था उमीद है कि आप सभी ने उन वीडियो लेक्चर को जरूर देखा होगा जब हम रीतिकाल पर बातचित करते हैं तो हिंदी सायते का इतिहास में रीतिकाल एक ऐसे काल के रूप में उभर कर सामने आता है जो कि आलोचकों के बीच बहुत ही सकरात्मक रूप में नहीं है तमाम प्रवितियों के अधार पर उसके नामकरन करने की कोशिश की गई है यहां तक कि उसको दर्वारी का अगर सीमित करने का प्रयास किया गया है लेकिन हम देखेंगे कि डाक्टर बच्चन सिंग के नजरिये में रीतिकाल की क्या मात्ता है और अच्छी बात है कि रीतिकाल के जो प्रमुख कभी है बिहारी उन पर उन्होंने एक स्वतनतरूप सी किताब बिलिखी है बिहारी का नया मुल्यांकन तो आपको अगर मौका मिले तो ज़रूर उस किताब को पढ़िए विडियो जी लेक्चर के मेन पॉइंट पर आने से पहले मैं बात थोड़ा सा कभीوں के नेचर पर मैं बात करना चाहूँगा कि जब आदिकाल के कभीوں को हम देखते हैं तो ऐसा नहीं है कि उस समय राजा नहीं होते थे, दरबार नहीं हुआ करता था आधिकाल के जितने भी कवी हैं जो कि विरगाथा काल कहा जाता है और उन रचनाओं के आधार पर कहा जाता है क्योंकि उस समय जो कवी थे उनके उपर सामाजिक, राजिनितिक, सांस्कृतिक, धार्मिक और सांस्कृतिक परिस्थितियों का प्रभाव था जिसे की प्रभावित होकर वे कविताएं लिखा करते थे और यहां तक कि अपने राजा के साथ अगर युद्ध करने की जोरत परती थी तो वहां भी जाते थे और भक्तिकाल में आकर देखेंगे उससे में भी राजा थे, दरबार थे, सब कुछ था लेकिन जितने भी कवी हैं सब मंदिर मठ इत्यादी में रखकर स्वतनत रूप से मनुस्य और समता को केंद्रे में रखकर कविता लिख रहे थे लेकिन जब रितिकाल की बात करते हैं तो वही कवी खास किसी राजा के दरबार में राते थे और डंके की चोट पर इनाम लेकर कविताएं लिखना शुरू कर दिये थे इसलिए इस काल को दरबारी का वेवी कहा जाने लगा और डाक्टर बच्चन सिंग ने तो उसे सवधागर कविता से संभोधित किया है अभी हाल में एक वीडियो वाइरल होई थे जिसमें की एक सुधार थी एक जाने माने साहितिकार के उपर सुध कर रहा था और उनका इंटर्व्यू लेना चाहता था तो नो ने कुछ इंटर्व्यू के बदले में पैसे की डिमांड रखी थी तो कहने का मतलब है कि इंटर्व्यू देना या फिर कविता लिखना और उसके एवाज में कुछ अनुदान की मांग कोई नई चीजी नहीं है ये तो रितिकाल में जो कवी थे वो खुल कर इसको मांगते थे जहां तक बिहारी का नाम अपने बिहारी के संबंध में एक क्यों अन्दन्ती वी सुना हुआ कि उनके एक एक दोहे पर उनको इसरफियां दी जाती थी ठीक है तो ये कुछ कवियों के जो नेचर बदलाव हुआ है आधिकाल से लेकर भक्तिकाल रितिकाल में हम पहुच चुके हैं तो कैसे कैसे चेंज हो रहा है ठीक है तो उस पर चशा करत से शुरू में पहला जो कथान में बच्चन सींग का कि केसों ने अपने यूग में जब हिंदी में कवित सास्त्र लगभग सुन्य था हिंदी को एक समग्र करसे Сास्ति vídeos बच्चन सींग में काव्य लक्षण काव्य प्रयोजन सब्द सक्तियों की परिवासा अलग-अलग कभियों ने दिये तो केशव दास्त को इसका स्रे दिया जा रहा है अगला कोटेशन है कि वे संस्कृत के पंडित थे और क्लासिक पंडित थे ये भी बच्चन सिंग का कोटेशन देख रहे हैं कि संस्कृत के पंडित थे और क्लासिक पंडित थोड़ा सा ये चमत्कृत कर देने वाला कोटेशन है तो हो सकता है कि एकजाम में पूछ लिया तुलनात्मक रूप से उन्होंने कबीर, जायसी और तुलसी, हिंदी के महान कभी हैं, विचारधारा में सभी अलग अलग हैं, पर भक्ती के अस्तर पर सब एक हैं, उनके कावे में समता, परक, मानुवी, जागरुकता और जीवन की असिस संभावनाएं दिखाई पड़ती है लेकिन इस महान परंपरा की पनेड़ती रीतिकावे में होती है, ये बच्चन सिंग का कथन है, वैसे जब आप बस्तुनिष्ट किताबों को पढ़ेंगे, तो उसमें किवल रचनाओं का ज्यादतर संग्र दिखाई पड़ता है, कुछ चुनेंदे अलोचक हैं, जिनके एक करीक के बीना सरयन एको काम, ये कोटेशन है, और ये बात है कि जैसा कि मैंने बताया कि आदिकाल के कभी राजाओं के साथ रा करते थे, युद्ध में बीच ले जाते थे, भक्तिकाल के जो कभी थे, वो मंदिर और मठों में ज्यादतर अपना समय विताते थे, एक बार की आमंतरन प्रकुम्भंदास गए थे, लेकिन उन्होंने एक पंक्ती लिखी जो की परिछाओं में खुब पूछी जाती है, कि संतन को कहां सीकरी, ठीक है, आवज्जात पनया टुट गई, बिशर गए, हरिनाम, तो उन्होंने कहा कि हमें राज दरबार या दरबार से कोई म होने वाला है, तो यह कोटेशन काफी इंपोर्टेंट है, परिक्षा की दिश्टी कोर से इसको आप नोट कर लिए, अगला कोटेशन है कि रीतिकारेंड कभी सचेत रूप से कविता लिख रहे थे, जो उनके जीव को पारजन से जूड़ी हुई थी, सचेत रूप से कवित कि कभी लोग कभीता के सवधागर थे, देख रहे हैं, हो सकता है कि इतना दोर ही, पुछलिया जागी कि किसका कोटेशन है, कभी लोग कभीता के सवधागर थे, सवधागरी पुजिवाद के यूग का प्रादुरभाव हो चुका था, देवने सू कभी को कभीता का सुअ कभी देव ने कहा था कि सूअ कभी को कविधा का शवधागर कहा गया है इस सवधागर कभी ने भोगिलाल जैसे रईस से लाखन खरच रच करीदे हैं पदमाकर ने तो डंके की चोट पर कहा था कि आखर लंगाएं लेत लाखन की समा हो तो आप देख रहे हैं कि जो रीतिकालिन कभी हैं उनको कोई मतलब दिकत नहीं है अगर वो दरबार में हैं और दरबार में कभीता लिखने से अगर उनको कोई अनुदान मिल रहा है तो कोई दिकत नहीं है आगे रीतिकाल के परवर्तक कौन रहेंगे उसको लेकर काफी डिवेट रहा है कि चिंता मड़ी है कि केशों है इस पर लक्ष्मी इस पर जगदिश गुप्त ने जो की नहीं कभीता से सिंबंदित हैं उन्होंने आचारी शुक्ल पर एक आरोप लगा दिया कि वो जान बोजकर केशों को परवर्तक नहीं मान रहे हैं चिंता मड़ी को मारने जैसा कि मैंने एक वीडियो जी लेक्ष्मी में बताया था कि रितिकाल के प्रथम कभी कौन है उसको लेकर अलग-अलग आलोजकों में डिवेट है तो बच्चन सिंग यहां पर आचारी शुक्ल के बारे में कोटेशन दिया है जो कि एकजाम के द्रि प्रयोग बहुत सो समझ कर करते हैं यह किसका कथान है बच्चन सिंग का है तो इसको ध्यान में रखी हो सकता कि एकजाम में आजए अगला कोटेशन है कि सीमित विसे वश्तु के कारण कभियों की द्रिष्टी शिल्प विधान की ओर गई उन्होंने भाशा को माजा उसे सं भाशा का प्रयोग भक्ति के प्रचार प्रसाल के लिए किया कभिता करना उनका लक्ष नहीं था किन्ति और इतिकालिन कभियों तो सच्चे तरुप से कभिता लिख रहते उन्होंने अपने धर्म से मुक्त रख लिया था उन्होंने अपने को धर्म से मुक्त रख लिया था एक लंभे कोटेशन में आप देख रहे हैं कि बच्चन सिम ने वीडियो लेक्चर में कावि प्रयोजन के बारे में चिर्चा किया था यहाँ पर आप देख रहे हैं कि भक्त कभी जितने थे उनके कावे प्रयोजन का उद्धेश अलग था जबकि रितिकाल के कभियों का कावे प्रयोजन अलग था अगला पॉइंट है कि भक्ती में भक्ती में ब्रजी और अवधी दोनों कभीताय लिखी जा रहे थी किन्ति रितिकाल में अवधी में कुछ भी महतपूर्ण नहीं लिखा गया ब्रज भाषा शामाने काविवासा बन चुकी थी तो जब भक्तिकाल था तो तुलसीदा सित्यादी ने ब्रज और अवधी दोनों में रचनाई की लेकिन रितिकाल में आकर ब्रज भाषा ही मेन भाषा की रूप में रह गई अगला कोटेशन है बच्चन सिंका व्यंग्यार्थ कौमुदी जो की प्रताप साही की रचना है ठीक है उसके बारे में लिख रहे हैं कि वेंग्यार्थ कमोदी में पहले लक्ष है और बाद में लक्षा ये थोड़ा सा जो ग्रंत है अपने परिपार्टी से अलग है इसलिए इंपोर्टेंट है लक्ष अंस मूल नया प्रयोग का आजा सकता है जो परिपार्टी विरूत है ठीक है तो ये बच्चन सिंख का कथाने और इस रचना को भी ध्यान में रखने के जो रहत है फिर से बच्चन सुक्ल जी के बारे में पॉजिटिव कमेंट सिंग पर लिख रहे हैं कि शुक्ल जी के बिरोध में मत ब्यक्त करते समय उन्हें कई बार पढ़ देना चाहिए अ अगला कोटेशन है कि इनकी प्रखर प्रतिभा ने मानों पदमाकर की प्रतिभा के साथ साथ रीतिबध काविकला को पूर्णता पर पहुचा कर छोड़ दिया है ये जो कोटेशन है ये प्रताप साही के संदर में है ठीक है का जा रहा है कि जो इनकी प्रखर प्रतिभा थी वो पदमाकर की प्रतिभा के साथ साथ रीति बध कावे कला को पूर्टा पर पहुचा कर छोड़ दिया है ये कथन है बच्चन सिंका आगे छंदों में न कहीं फालतु शब्ध हैं और न दुरारोन कलपना वाक के विन्यास में इतनी सफाई बहुत ही कम कभियों मिलेगी सुक लिये ही है जरूरी थी कभीता न सही रिति गरंथी सही और सफल कभी आलोचक बन जाता है देखा होगा आपने कि जितने भी बड़े-बड़े आलोचक हुए उन्होंने पहले कभीता लिखना प्रारम किया था लेकिन उसमें अगर सफलता नहीं मिली तो जो कभीता लिख रह भीते थे उनकी आलोचना करना सुरू कर दिए मतलब उनके गुण दोस को बताना सुरू कर दिये जो कि कुछ ज्यादा आसान होता है आलोचक का जो समाने अर्थ है उसका तो मतलब है कि किकी भी चीज का सरवांग मेत तरीके से मुल्यांखन करना पॉजिटीव नीगेटीव दोनों हिसाब से लेकिन अब देरे-देरे ये शब्द रूण होता जा रहा है और एक निंदक के रूप में इस्थापी थोड़ा है इसको थोड़ा से जीवन्त बानाना पड़ेगा अगला कोटेशन है कि मतिराम का बीर्टा वरणन का दस्तूर निभाता है न शब्दों में जान है और न अर्थ में सच्चाई वह शुद्ध प्रदस्ति वाचन है ये मतिराम के संदर में बच्चन सिंग का कोटेशन है अगला कोटेशन है कि जब हिंदी का बिनाइका भेद और नक्सिक वरणन में लगा हुआ था भूषण ने इतिहास की उस प्राणवान धारा को पहचाना जो अरंग जेबी अत्याचार के विरुत बह रही थी तो बच्चन सिंग भूषण के बारे में बता रहे है कि जब हिंदी का भी नाइका भेद और नाइका वरणन में लगा हुआ था तब भूषण ने अपने इतिहास के प्रति जागरुकता रखते हुए बीर से संबंदित का विताएं लिखना शुरू किये ठीक थोड़ा से तो भूषण का रूल अलग रहा है रितिकाले में उसी की तरफ संकित कर रहे हैं अगला कोटेशन भूषण से ही है भूषण ने बढ़न की तैयारी का वढ़न अधिक करते हैं अच्छा यह जो कोटेशन यहां से भूषण ने यदि इसे सिवाजी के सामने बावन बार पढ़ाओ तो कोई आच्छा रहे ने एक पंक्ती है भूषण की इंद्रजीमी जंभ पर बांड़ सुवंभ पर तो इस पंक्ती को आप ध्यान में रखिएगा इसी पंक्ती के बारे में का आजा रहा है कि हो सकता है कि बावन बार से अधिकी पढ़ लिया हो बच्चन सिंगा ये कोटेशन है इसको ध्यान में रखिए अगला कोटेशन है कि अतिशयोक तिपून वर्ण चाहे वह बीरता का हो या स्रिंगार का कभियों का यूग धर्म था वर्ण की प्रणाली पारंपरिक और बीर गाथाओं के मेल में इसी को प्रणोक्ती सिध्धी भी कहा जाता है एक तरीकी से भूषन के संदर में ये कोटेशन है बच्चन सिंग का अगला है जहां कहीं और अरंग्जेब और उसके मुसाहिबों का प्रसंग आया है वहां कभी खड़ी बोली की चौंग डाल देता है ये बच्चन सिंग के बारे में बच्चन सिंग का कथ ठान है ठीक है कि जहां भी और अरंग्जेब और उसके मुसाहिबों का प्रसंग आता है ब्रज भासा को छोड़ ये खड़ी बोली में लिखना सुरू कर जेते हैं ठीक है तो खड़ी बोली की चौंग डाला है थोड़ा सा चमतकृत वाक्य है तो हो सकता है कि परिक्षा में ये पूछा जाए अगला कोटेशन है कि प्रगल्व कभी और प्रगल्व कभी तथा आचारे थे देव और विहारी को लेकर कभी एक को और कभी दूसरे को बड़ा सिद्ध करने का जो आंदोरं खड़ा किया गया व्यूँ नहीं देव और विहारी में कौन बड़ा है का मुल्यांकन क्या है इसके बाद लाला भगवान दीन ने फिर कृष्ण बिहारे मिस्रे ने इन लोगों ने इस पर काफी लिखा है जो कि परिक्षा के दिष्टी कोर्ष से भी जरूरी है और ये जाना जरूरी है कि रितिकाल में खासर से दो कभियों को लेकर काफी डिवेट रहा कि कौन बड़ा है इसमें और बच्चन सिंग ने तो बिहारी पर स्वतंत्रे किता भी लिख दिया है बिहारी का नया मुल्यांकन ठीक है तो ये भी जरूरी है किता पढ़ना अगला जो कोटेशन है कि उनकी कभितावां में स्वक्षंदता कि जो प्रभित्ती मिलती है वह उनने घनानंद के निकट खड़ी कर देती है ये देव के बारे में कोटेशन है आगे लिख रहे हैं कि इसमंडर रखना चाहिए कि अपने ही ग्रंतों के इस या उस अंश को काट कर दूसरा ग्रंत बना लेने कि कला आधोनिक लेखकों को ही नहीं मालूम है देव भी इस फ़न में उस्ताज थे देख रहे हैं थोड़ा सा अलग धंका ये सेंटेंस है और परिक्षा में इसी तरीके के सेंटेंस आ जाते हैं और पूछ लिया जाता है कि ये कि इसका कथन है तो बच्चन सिंग अगला है कि देव जी के हाँ व्यंजना से तातपर पहली बुझहुवल वाली वस्तु व्यंजना का ही जान पड़ता है ये बच्चन सिंग का कथन है देव के संदर्म में अगला कोटेशन है देव का महत्व आचारे होने में नहीं बलकि स्रिष्ट कभी होने में है जहां तहां उनमें जो प्यंचीले मजमून दिखाई पड़ते हैं वे उनके आचारेत्व के फल है ये बच्चन सिंग का कोटेशन है और एक वाक्य का कोटेशन देखिए वस्तु तो ये मादक संदर के कभी हैं कोन देव का अध्भूत मेल है यहां पर्णमति राम का सैयम है और न विहारी का कलाशकल रूप ये भी देव के भारे में ठीक है अगला कूटेशन है भक्तों और संतों का प्रेम इश्वर के प्रति था तो रीतिकालीन कभियों का प्रेम मनु से क्या मनुस्य के प्रति यानि इस्त्री का पूरुस के प्रति और पूरुस का इस्त्री के प्रति ये कवी प्रेम को इश्वरी धरातल से उतार कर मानुवी धरातल पर लिया हैं कितनी बड़ी बात कही जा रही है अक्षर रीतिकाल को दर्वारी का भी करकर खरिच कर दिया ज कई कभी तो इसमें practical भी की हैं खासतोर से जो रितिमुक्त कभी हैं आप उनकी एक खास भी सिलता है कि उनकी कोई नी कोई प्रेमिका है ठीक है तो उन सारे प्रेमिकाओं से आप लोग भी परचित होंगे और परिक्षा में जारतर के बार पुछा भी जाता है उसमें दो ऐसे क अभी हैं जिनको प्रेम की कारण देश निकाल दिया गया था एक घनानन्द है और दूसरे का नाम आप कमेंट्स करकर बताईए आगे कोटेशन है कि स्वक्षंद काभ्यों में प्रेम की साधना बड़ी कठीन बताई गई है तलवार की धार पर दरणने की तरद देव भी का आते हैं प्रेम तो कहत ठाकुर ना एंठो सुन बैठो गणि गहिरे तो पैठो प्रेम सर में ठीक है तो ये देव का कोटेशन है और है कि स्वक्षंद काभ्यों में प्रेम की साधना बड़ी कठीन बताई गई है ठीक है आगे कोटेशान है किस शास्त्र में केशो की तरह क्लाइसिकल है तो कावे में बहुत कुछ और घनानंद की तुलना की जा रही है केशो की क्लाइसिकल मतलब कला कलात्मक टाइप के और जो घनानंद है स्वक्छन इन दोनों का मिस्तरन एं देव, ऐसा काना है बच्चन सिंखा, अगला कोटेशन, बियारी से, बल्कि देव के बारे में इहे हैं कि बियारी का प्रेम किर्णात्मक है, तो देव का आवेगात्मक है, यहां पर भी दुलना कि गई है बियारी और देव में, ठीक है, बियारी का प्रेम क्या है किरनात्मक और इनका प्रेम जो है आविगात्मक अगला कोटेशन है संदर का यह रंग मैं वरडन मतिराम और देव की नाइका के संदर वरडन से भीन है इस वरडन में कभी तटस्त है मतिराम की नाइका में विर्य विक्षोभन की स्छमता है और देव की नाइक में 99 तो अब देख रहे हैं कि नाईकाओं की यहां पर तुलना की गई है मतिराम देव ठीक है तो बताया गया कि मतिराम में क्या है विडियो विक्षोभन है और देव में क्या है नैनुद सन मतलब क्यों आँखों का मिलन है आगे लिखते हैं फाग उनका सबसे प्रीत तेवा यह पदमाकर के बारे में क्वोटेशन है आप जानते हैं कि पदमाकर जो किरीतिकाल के अंतिम आचारी कभी माने जाते हैं और उन्होंने तीज तेवाहर परों पर ज्यादा तर कविताएं लिखी हुई है तो उनके तरफ संकित हैं आगे लिख रहे हैं कि शिशीर के पाला क के बीरोध में मसाला जुटाने में पदमाकर किसी से 19 नहीं है बलकि 20 ही होंगे यह बच्चन सिंग पदमाकर के बारे में कर रहे हैं शिशीर एकरीति हुए ठीक है तो उसका वरण करते हुए किस तरीके से मसाला मतलब चमतकारिक ढंग से अतिशयोक तिप्रूण वरण अग असलब कि इसी टाइप के कोटेशन परिक्षाओं में आ जाते हैं और पूछ दिया जाता है कि कि किस कवी ने किस अलोचक का एक कथान है अगला कोटेशन है कि पदमाकर की भाषा में बुंदेल खंडी रंग और मैदानी नदी का प्रवाह है काफी इंपर्टेंट कोटेशन पदमाकर का संबंद बुंदेल खंड रंग बुंदेल खंडि रंग और मैदानी नदी का प्रवाह है आगे उनका बरवे नाय का भयद अपनी सरस्था और कुमलता में रहीम की बरवे नाय का भ shuffle से टक्कर लेता है. ये कभी है ये शोधा नंदन? ठीक है. उनके बारे में ये कोटेशन हैं और तुलिना की गई है ये रहीम के बरवे नाय का भयद से. मतलब की रीतिकाल में ये शुदा नंदन जो कभी थे वो भी बर्वे नाई का भेद नाम से एक रचना किये थे जो की रहीम के ही कटकर का था उन्हीं के तरह था ठीक है अगला कोटेशन सामानती जीवन की जितनी विशेष्टाएं और बैविद विहारी के कावे में मिलते हैं उतनी किसी अन्य कभी गिरेचनाओं में नहीं सत्सई में प्रेम क्रिडात्मक रूप और स्रिंगार का संयोग पक्ष अत्यंत समारोप पूर्वक चित्रित किया गया है यह काना है बच्चन सिंग का आगे लिख रहे हैं कि बिहारी ऐसे कभी हैं जिन्होंने ग्रामीड संस्कृति के यह बात कई जा रही है अगला कोटेशन है कि बिहारी के लिए प्रेम चावगान का खेल है देखिए यह परिक्षा में आने लाइक प्रशन है में भी फ्यूचर में कभी आ सकता है बिहारी के लिए प्रेम चावगान का खेल है अगला कोटेशन न तथा कथित मर्यादा के बांध में उनका जीवन प्रवाब बदने वाला था और न रीति के बांध में उनकी कभीता जो कुछ उनकी जीवन में है वे रचनात्मकस्तर पर कभीता में है वे मन के राजा थे यह घनानंद के बारे में कोटेशन है ठीक है वे मन के राजा थे तो ध्यान रखिए कि ये बच्चन सिंग घनानंद के बारे में कर रहे हैं अगला क्वोटेशन है कि घनानंद प्रेम की यातना की कभी है ठीक है कई जग बोला जाता है कि साक्षात रसमूर्ती हैं वेदना या बीरह की कभी है ठीक है यहाँ पर बच्चन सिंग का मानना है कि घनानन्द प्रेम की यातना की कभी है अगला कोटेशन है रूप का निरखना एक बात है और देखने पर हर बार नया लगना दूसरी बात है मतलब सौंदर के तरफ संकित कर रहे हैं कि रूप का निरखना एक बात है और देखने पर हर बार नया लगना दूसरी बात है काफी important बात बच्चन सिंग यदि बिहारी देव घनानन्द के अप प्रस्तुतों को एक साथ रख दिया जाए तो कभियों की अपनी विशिश्ताओं के साथ ततकालीन यूग का आंतरवी रोध भी इसपष्ठ हो जाता है बिहारी ने मन की स्थिती को उजागर करने के लिए तुरंग, म्रिग, हाथी, आधि अप प्रस्तुतों को चुना ठीक है तो देव ने इसी काम के लिए मधु मक्की, चकुर, घनानन्द के याँ भी हैं पर उनका मन तो नेह न्यारे, मीन और चकुर चंदहीन है तुलसी का चातक, द्रिष्टान, तात्मक है, तो घनानन्द का रचनात्मक है देखिए, यह हो सकता है कितना दूर ही पूछ लिया जाए क्योंकि जितने भी यह जो पेराग्राफ से थोड़ा सा बड़ा है, कथन, लेकिन इसमें तिन्चार कभियों की तुलना की जा रही है अगला कोटेशन है, वे कलम ही नहीं माचते थे, तलवार भी भाचते थे, वे उमंगी अपनी प्रेमिका का संग साथ मिला, ये जो पेराग्राफ से थे, वे कलम ही नहीं माचते थे, तलवार भी भाचते थे, वे उमंगी और माचते थे, ये ठाकुर नाम के कभी है, उनके बारे में बचन सिंग का कठन है फर्क यह है कि एक आजीवन प्रेमागनी में जुलशता रहा और दूसरे को अपनी प्रेमिका का संग साथ मिला, ये घानानन्द और बोधा के प्रेम के बारे में कोटेशन है, बच्चन सिंग का, कि जो घानानन्द है, आप जानते हैं कि इनको देश से निकाल दिया गया था, और देश से जाते हुए इन्होंने देश मतलब उस राजी से, मतलब जो भी महमत सार अरंगिला थे, उन्होंने अपने राजी से निकाल दिया था, बिरहुत पन हो गया और जाकर ये एक संप्रदाय में दिख्चित हुए, उससे भी सवाल पूछा जाता है कि किस संप्रदाय में जाकर एक दिख्चित हुए, और फिर सुजान हित नाम से इन्होंने एक रचना इलिग दी, तो ये इनका भी प्रेम काफी रोचक रहा है, उस बाद में हो गये थे, शाधी कर लिये थे, अब हिंदी की उर्दु शैली की कविता की सुरुवात रितिकाल में होई, पर उस समय हिंदी कविता ब्रज भासा में लिखी जा रही थी, तो उर्दु कविता खड़ी बोली में, बच्चन सिंग ने रितिकाल पर चर्चा करते हिंदी की उर्दु शैली का काब्य, ठीक है, तो उसी से ये कोटेशन लिया गया है, तो ये काफी एक तरीके से नया द्रिष्टी कुन है उनके इतिहास के लिए, अगला कोटेशन है, कि मीर विचार धारा में कबीर के निकठ हैं, तो भासा के मिठास में सूर के, मीर जो की उर्दु के कभी हैं, उनकी तुलना कबीर और सूर से कर रहे हैं बचन सिंग, ठीक है, हो सकता है कभी भी कोई अगर प्रोगेर शिव्यक्ति आ गया और उर्दु सहित में रूची रखने वाला, तो इन टॉपिक से भी सवाल फ्यूचर में पूछा जा सकता है, तो ये कोट कोटेशन है कि हिंदी के सूफी कभी भी इतने और समपरदाइक नहीं थे जितने मीर थे, इस अर्थ में मीर जैसी और कुतबन के आगे थे, वे लोग इसलाम के धेरे को नहीं तोड़ सके, जबकि मीर ने उसे तोड़ दिया, देखिए कितनी बड़ी बात यहां पर बच्च कोटेशन सिंग लिख रहे हैं, होते वे उन्होंने तोड़ दिया था, तो यह कफी अच्छा कोटेशन, कभीर जपट्टा मार चोट करते हैं, तो मीर खिजाक खिजाक कर रूला रूला कर मारते हैं, यह तो और खतरना कमेंट ठीक है, टीपड़ी कथन है, कभीर से भी आकरा मक्ते मीर, देख रहे हैं, तो यह कोटेशन याद रखे परिक्षा के द्रिश्टी कोड से, मीर एक और हिंदी भक्त कभियों की परमपरा से जूड़ते हैं, तो दूसरी और आधुनिक हिंदी कभीता के स्रिष्ट कभी नीराला से, वैसी ही हेंकड़ी, वैसी बे दिमागी, वैसी ही मुफलिसी, वैसा ही अहम, ये तो मीर काफी इंपोर्टेंट उर्दू की कभी हैं, और उनकी तुलना लागातार बच्चन सिंग, कभीर, नीराला इत्यादी से कर रहे हैं, ठीक है, तो यह कोटेशन ध्याने में रखे, आगे, अगला कोटेशन है, किसमेन अज्जा आगे, सबसे बड़ी बात यह है, कि हिंदी में जहां एक और नाइका भेद लिखा जा रहा था, वहां दूसरी और इतिहास की नवज पर हाथ रखे, तो देख रहे हैं, कि रेतिकाल में नाइका भेद के साथ साथ, जो उर्दू के कभी थे उस समय, उस समय लिख रहते हुए गिर्धारी, बनिया, ब्यापारी, यह सब बनाशरम हिंतद, हिंदू तुर्की एक्ता की बात कर रहे थे, तो इस तरीके से हमने पूरा रेतिकाल पर विचार कर लिए, कोटेशन्स आता है, तो मैं उमीद करता हूँ कि आप सभी एक्जाम में उसको सत प्रसत साथ कर कर आएंगे, और एक तरीके से हमने दो हिंदी साहित इतिहास कारों पर विधिवत तरीके से अध्यान कर लिया है, पहला तो आचाराम चन शुकल के हिंदी साहित का इतिहास पर मैंने काफी गमभीर और विश्तिरित भी विचन किया है, आप प्लेलिस्ट में जाकर जरूर उसको देखे, और हिंदी साहित का दूसरा इतियास डक्टर बच्चन सिंग पर लगबग हमने 75 प्रसत कवर कर लिया है, आधिकाल, भक्तिकाल, रितिकाल, तीनों पर विचार कर लिया है, आगे थोड़ा सा टिफिकल है, आधिनिक काल पर, आधिनिक काल को ध्यान में रखते हैं बच्चन सिंग ने खुद एक किताब लिखा है, आधिनिक हिंदी साहित का इतियास में भी उन्होंने आधिनिक काल पर विचार किया है, तो हम हिंदी साहित का दूसरा इतिय कांटीनूर रखेंगे बाद में बिहारी का नया मुल्यांकन और आधुनिक हिंदी सहती का इतियास पर कभी चर्चा कर ली जाएगी तो कमेंट्स करकर जरूर बताए कि यह आज का वीडियो लेक्चर आप सभी को कैसा लगा मिलते हैं नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए न कर